Hello friends, target to art selection में आपका स्वागत है। अगर मेरा चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। देखिए, हम चल रहे हैं complex analysis को लेकर। अगर आपने पिछली दो वीडियो नहीं देखी हैं तो मैं उनको प्लेलिस्ट में डाल दूँगी, आप complex analysis की वीडियो को देख सकते हैं। ऐसे ही मैंने बीएससी की बहुत सारे चैप्टर करा, मतलब किताबें करा रखी हैं, चाहे वो रियल एनालिसिस हो या complex analysis हो, ग्रुप थ्योरी हो, फील्ड हो, कोई सा भी टॉपिक हो, वो सब आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, चाहे वो आपकी सेट थ्योरी हो या आपका रिलेशन फंक्शन हो। और शॉर्ट ट्रिक्स भी हैं आपकी लिमिट एंड कंटिन्यूटी से रिलेटेड, तो आप सब वो वीडियो देख सकते हैं। आज हमारा टॉपिक है the geometrical representation of the complex number. तो complex number का ये लेक्चर नंबर थर्ड है, सेकंड दो लेक्चर आपको मिल जाएँगे प्लेलिस्ट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डाल दूँगी। तो पढ़ते हैं the geometrical representation of complex number. तो क्या होता है जानिए पहले। हम क्या करते हैं, देखिए ये हमारा क्या है, कोऑर्डिनेट एक्सिस है। आप जानती हैं ये कौन सी एक्सिस है, एक्स एक्सिस, और ये कौन सा है, वाई एक्सिस। ये हमारा क्या हो गया, ओरिजिन। क्लियर। हमने क्या किया, यहाँ पर एक पॉइंट पी लिया। पी को हमने, क्योंकि हम जानते हैं complex number हमारा क्या होता है, मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा, आप लास्ट वीडियो में देख सकते हैं। एक्स प्लस आई वाई, ये आपका क्या है, एक पॉइंट है, यानी एक complex number है। हमने यहाँ से एक एंगल लिया, यानी कि आर डिस्टेंस पर हमारा एक पॉइंट है जो कि एक एंगल बना रहा है थीटा। ठीक है, ये हमने एक पॉइंट माना जो कि complex number का वो है एक्स प्लस आई वाई। हम इसको मान लेते हैं, एक नाम दे देते हैं एम। ये हमारा एक्स एक्सिस है तो एक्स हो गया और ये हमारा हो गया वाई। ओके, अब हम इसे समझाते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। देखिए पहले तो समझिए आर्गेंड डायग्राम क्या होता है। ये तो आर्गेंड डायग्राम हो गया, हमने इसको नाम दिया Argand diagram. Argand diagram, okay, आपने समझ लिया। कभी भी एग्जाम में जब आएगा आपका geometrical representation complex number, तो आप इसी तरीके से शो करेंगे आर्गेंड प्लेन। मैंने आपको समझाई दिया किस तरीके से आपका डायग्राम बना। अब देखिए डेफिनेशन में क्या होगी, हम कहेंगे कोई भी हमारा complex number है, एक complex number represented by, represented by z is equal to x plus I y, ये आप जानती हैं आई वाई, जहाँ पर एक्स क्या होता है आपका रियल नंबर होता है और वाई आपका इमेजिनरी नंबर होता है, जो कि हमारा पॉइंट पी है। हम कह रहे हैं ये हमारा रिप्रेजेंट हो रहा है by point P, okay, in the Cartesian plane, क्योंकि कार्टेशियन प्लेन है एक्स और वाई एक्सिस का। ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं, इसको एक रेक्टेंगुलर बॉक्सेस में एक्सिस में बंद कर रहे हैं ओ एक्स और ओ वाई में, यानी कि ओ एक्स और ओ वाई में। अब हम कह रहे हैं कि जो हमारा complex number है zero plus zero I, zero plus zero I, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं करस्पॉन्डेंस टू द ओरिजिन। ये हमारा complex number हो गया, किसके, correspondence to the origin, क्योंकि ओरिजिन की क्यों कहा, यानी कि ज़ीरो प्लस ज़ीरो आई, ये वाला पॉइंट क्यों, क्योंकि हमारा ओरिजिन होता है, ओरिजिन के हमारे पॉइंट क्या होते हैं, ज़ीरो कॉमा ज़ीरो होते हैं। अब हम रियल एक्सिस की बात करेंगे, यानी कि एक्स की एक्सिस की बात करेंगे तो हम कहेंगे complex number x plus zero i corresponds to the कैसे, एक्स एक्सिस। ओके, अब हम क्या करते हैं, अब हम वाई एक्सिस पर ले लेंगे, जैसे ये एक्स एक्सिस पर ले लिया, इस तरीके से वाई एक्सिस पर लेंगे हम, तो क्या लिखेंगे, हमारा ये तो रियल वाला तो ज़ीरो हो जाएगा और इमेजनरी वाला हमारा ये पॉइंट हो जाएगा वाई आई। ओके, हम क्या लिखेंगे, corresponds to the Y axis, correspond to the Y axis. इतना आपको समझ में आ गया ओरिजिन के लिए कैसे हम complex number लिखते हैं और एक्स एक्सिस के लिए कैसे complex number लिखते हैं और वाई एक्सिस के लिए कैसे complex number लिखते हैं। हम कह रहे हैं कि अगर हम, अ, पोलर कोऑर्डिनेट्स देखें पॉइंट पी के, यानी कि इस वाले पी पॉइंट के, पी पॉइंट के पोलर कोऑर्डिनेट्स, पोलर कोऑर्डिनेट्स हमारा क्या होगा, coordinates r comma theta. R देख रहे हो आप क्या है, उस पॉइंट की ओरिजिन से डिस्टेंस, उस पॉइंट की ओरिजिन से डिस्टेंस। और थीटा क्या है, angle between the X axis and उस पॉइंट की जो बीच में एक हमने एक लाइन खींची उसके बीच में हमारा एंगल, यानी कि r comma theta polar coordinates हैं। तो आर कॉमा थीटा क्या हो गए, पोलर कोऑर्डिनेट्स। अगर मुझे जहाँ पर मैं आर की वैल्यू बता देती हूँ, आर की वैल्यू क्या होगी, ओ पी, ओ पी तो है, ओ से लेकर पी तक। अगर हम इन दोनों की डिस्टेंस निकालेंगे तो आप डिस्टेंस के फॉर्मूले से एक्स माइनस जीरो का whole square plus y minus zero का होल स्क्वायर, यानी कि रियल रियल का, अ, डिफरेंस और इमेजिनरी के, इमेजिनरी के डिफरेंस का स्क्वायर, यानी कि हम क्या लिख सकते हैं, under root x square plus y square. तो आपको पता चल गया आर की वैल्यू क्या होती है, x square plus y square, यानी कि अगर हम इसकी आर की वैल्यू निकालें पोलर कोऑर्डिनेट में तो x square plus y square होती है। ये हम इसको कहते हैं मॉडुलस। आपने पिछली वीडियो में भी देखा होगा हम z की वैल्यू क्या निकालते हैं, x square plus y square, यानी कि मॉडुलस निकालते हैं। ओके, इसको बोलते हैं मॉडुलस। थीटा क्या होगा, थीटा क्या है, angle P O X, angle P O X है, ठीक है, थीटा। तो हम इसको क्या लिखेंगे, अब देखना जरा, हम क्या कहते हैं कि एंगल थीटा आ गया, अगर हम टेन माने तो tan theta is equal to perpendicular upon base, या अगर हिंदी में बोले लंब बटा आधार, तो ये कितना होगा, वाई अपॉन एक्स। तो अगर हम एंगल की बात करेंगे तो tan theta is equal to Y upon x, और थीटा की वैल्यू कितनी हो गई, tan inverse y upon x. तो हमारे पास आर और थीटा दोनों निकल कर आ गए। इसको हम बोलते हैं, जैसे हमने इसको मॉडुलस बोला था, इसको हम बोलते हैं आर्ग्यूमेंट of the complex number, complex number z. Okay, इसको आर्ग्यूमेंट मिलते हैं, यानी कि जब भी हमसे मॉडुलस निकालने के लिए बोले तो हम आर इज इक्वल टू जो रियल का, रियल नंबर है उसका स्क्वायर प्लस इमेजनरी नंबर का स्क्वायर। इसी तरीके से जब हमसे आर्ग्यूमेंट निकालने के लिए बोले तो हम tan inverse y upon x कर देंगे। ये हमारे अलग से निकालने के लिए भी आते हैं क्वेश्चन कि आप उसमें से प्रिंसिपल आर्ग्यूमेंट निकालो या आपका मॉडुलस निकालो, दोनों यानी कि आर और थीटा की वैल्यू निकालने के लिए हमेशा आती है। ये था आपका आर्ग्यूमेंट और मॉडुलस निकालना। अब थोड़ा आगे देखते हैं कि आर्गेंड डायग्राम या आर्गेंड प्लेन किसे कहते हैं और क्या इसकी सर्किल की इक्वेशन बनती है और क्या रियल एक्सिस होते हैं, कैसे हम इसकी इमेज दिखाते हैं। अब देखिए, अब हम निकालते हैं थीटा करके। तो देखिए, हमने अभी अभी पता किया कि जो हमारा थीटा होता है वो क्या होता है, angle between the angle made by, made by O P. O P तो निकाला था हमने, देखना यहाँ ओ पी तो निकाला था, ओ पी किस, किसके positive direction, with positive direction. Okay, positive direction मतलब एक्स एक्सिस के। अगर हम इसे रिप्रेजेंटेशन कहते हैं, अगर ये प्लेन के थ्रू रिप्रेजेंट हो तो हम इसको बोलते हैं आर्गेंड डायग्राम। तो डेफिनेशन में क्या हो गया कि thus theta is the angle made by O P with positive direction of X axis. This representation, definition लिख देती हूँ क्या होती है आर्गेंड डायग्राम की। क्या लिखा, theta is the angle, theta is the angle made by O P with positive direction of X axis. This representation, this representation of complex number as points in the plane due to Argand and is called Argand plane. Argand plane या आर्गेंड डायग्राम या आर्गेंड complex number, सॉरी सीधा सीधा complex number. ठीक है, ये हमारा हो गया डेफिनेशन। अब हम कहते हैं कि जो z है उसको affix of the point x comma y भी मानते हैं, यानी कि अगर z को दूसरा नाम दे तो z को क्या बोलते हैं हम, also known as the affix of the point x comma y. ठीक है, अब, अब हम दिखाते हैं कैसे आर्गेंड प्लेन में इमेज दिखती है और किस तरीके से इसकी सर्किल की इक्वेशन होती है। देखिए अब हम क्या कर रहे हैं, ये जो एक हमने यहाँ पर डायग्राम बनाया, एंगल थीटा लिया, फिर से यहाँ पर point P x plus I Y माना, ये आपकी कितनी है वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस। मैंने सेम इसकी इमेज ले ली, आप वाटर इमेज तो देखिए, आपने इमेज देखिए कैसे होती है वाई, और यहाँ पॉइंट क्या बना लिया क्यू, क्योंकि इमेज है तो इसका point x comma minus I Y, यानी कि एक्स माइनस आई वाई हुआ, यानी कि एक्स और माइनस के वाई, ये इसका पॉइंट हुआ। हम इसको एंगल को माइनस थीटा मानेंगे और एक्स एक्सिस में ये नीचे होता है। ठीक है, अब इसे लिखेंगे कैसे, हमने कहा कि हमारा दो complex number है Z one and Z two, एक आर्गेंड डायग्राम या आर्गेंड प्लेन में दिखाई दे रहे हैं Z one and Z two. हम कह रहे हैं two number Z one and Z two are represent in the Argand plane. Okay, ये आर्गेंड प्लेन में, ये एन है, आर्गेंड प्लेन में दिखाई दे रहे हैं। हम कहेंगे then तो difference between the Z one and Z two, यानी कि हम कह रहे हैं इसे दिखा रहे हैं difference between the Z one Z two, difference between two complex number, two complex number of the modulus of, modulus of distance between them. ठीक है, हम क्या कर सकते हैं, distance between the point Z one and Z two, modulus of distance between Z one and Z two. Okay, अब हम इसकी एक अलग दिखा देते हैं। हम दिखाते हैं कि हमारा अगर ये फॉलो करता है एक फिक्स complex number ज़ीरो और एक real number, positive real number आपको गिवन है आर, तो हम यहाँ लिखते हैं z minus z zero is equal to R. यहाँ पर क्या है हमारा जो आर जेड ज़ीरो क्या है वो सेंटर है और रेडियस क्या है हमारा आर। हम इसको मान सकते हैं ये हमारा सेंटर है और ये हमारी रेडियस है। ओके, ये हमारी रेडियस है। और अगर हम इमेज के पॉइंट माने, ये कहें कि अगर हमारा z equal to x plus I represent कर रहा है पी एक्स कॉमा वाई को, यानी कि एक चीज़ और, अगर हमारा z x plus I Y represent कर रहा है किसको, point P x comma Y को, तो z x minus I Y represent करेगा Q x minus I minus Y को। ये क्या है, ये इसके इमेज पॉइंट है। अगर हमसे इमेज पॉइंट पूछें तो एक्स प्लस आई वाई का अपोजिट हो जाता है, यानी कि इमेजिनरी नंबर का क्या हो जाता है यहाँ पर वाई हो जाता है, इमेजिनरी नंबर माइनस में हो जाता है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसकी इमेज, ये बोलते हैं, इसको क्या बोलते हैं, image, image of the point P. Okay, अगर हम आर्ग्यूमेंट की बात करें, यानी कि हमने बात की थी अभी जैसे ये वाली, तो हम कहेंगे कि अगर जैसे P तो हम कर रहे थे polar coordinate r comma theta, तो इसी तरह की इमेजिनरी का पोलर कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा, Q, Q का कितना हो जाएगा, r माइनस के थीटा। क्लियर हुई आपको ये बात? अब अगर हमें, अ, आर्ग्यूमेंट निकालना है तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं mod z is equal to z का बार, क्योंकि देखिए z x plus i y है, और मैंने आपको, अ, बार का मतलब समझाया था पिछले लेक्चर में, क्या होता है कि केवल इमेजिनरी नंबर जो होता है वो माइनस में हो जाता है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं argument of z is equal to minus argument of z bar. Minus आ जाता है यहाँ पर आर्ग्यूमेंट में, argument z is equal to minus argument z bar. अब केवल लास्ट पॉइंट, हम, अ, ट्रिग्नोमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन कैसे कहते हैं, रिप्रेजेंटेशन, रिप्रेजेंटेशन ऑफ एक complex number in trigonometry form, complex number in a trigo form कैसे लिख देंगे, r cos theta plus i sine theta, इसको आर को बाहर रखेंगे यानी कि ई की पावर आई थीटा। ओके, और अगर माइनस में है, जेड बार है, तो ई की पावर माइनस आई थीटा, यानी कि हम क्या लिख सकते हैं, जेड को लिखेंगे आर ई की power i theta, Z bar को लिखेंगे आर ई की power minus i theta. Okay, तो ये हमारी ट्रिग्नोमेट्रिकल फॉर्म थी, क्योंकि देखिए इसकी वैल्यू जो होती है ई की पावर आई थीटा होती है, आर बाहर है तो हम आर छोड़ दिया, आर ई की power i theta. I hope आपको, अ, ये, अ, समझ में आ गया होगा रिप्रेजेंटेशन कैसे करते हैं, ज्योमेट्रिकल रिप्रेजेंटेशन। हम अगली वीडियो लाएँगे कि, अ, sum difference and the product कैसे होता है इन दोनों का, और कैसे हम इनकी वैल्यूज़ निकालते हैं आर्ग्यूमेंट की। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you so much.